दीपली ये दीपली का हम लोग दीपावली दीपावली में भी यूज़ करते हैं। कोई पूजा उजा होता है घर में यूज़ ग्रामीण क्षेत्र में जनरली गोसाई घर में ये दीपली चल रहा है।
अभी डिस्काउंट रखा रहता है।
चूँकि नया दुकान है और पबनी का टाइम है कस्टमर भी इनको बनाना है तो इसमें पाँच दस पंद्रह बीस रुपया का है। कितना सस्ता है बताइए। इसमें जो दही पौड़ाता है ना उसका टेस्ट हाथ उठवे वाला मतलब ऐसे हाथ उठाने वाला नहीं।
ये जो है ना टेस्टे अलग रहता है।
पबनी में लोग हाथ उठाते हैं भगवान चंद्रमा सी है लोटा नहीं है इसमें जो है सो नारियल उरियल दे के कलश बोलते हैं सुराही बोलते हैं।
कल को देख कर इसको क्या
नहि एकर अथी कटिया।
कटिया नाम है इसका।
चुमबै नहि छै से छियै। गैदुही कटिया।
हाँ इसमें लड़का लड़की को चुमाया जाता है। परछै ले हाँ।
हँ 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 परछै वला छै।
हाँ तो चुमाया जाता है तो वो विध होता है वो सब नहीं समझ बड़ा बड़ा कान है बहुत बड़ा बड़ा टांग है सूर है इसको नहीं उठाएँगे क्योंकि कहीं ना कहीं इसको अगर उठाएँगे तो फूट उठ जाएगा मान लीजिए गरीब आदमी का नुकसान हो जाएगा।
आप बहुत लीजिएगा जो बोल
देखिए दिखा रही है।
पैसा रखने रख दीजिए।
वाला है इसको गुल्लक कहिए चाहे हम लोग अपने गाँव में कहते हैं चुक्का। और चुक्का का भी बहुत सारा शेप होता है गोलका भी होता है जिसमें एक टकिया दो टकिया गिराते थे ऐसे ऐसे करके। तो ये जो है सो घर में सजाने के लिए देखिए कितना आइटम है इसको टेबल पे टीवी के बगल में आ, फ्रिज पे कहीं भी इसको रख दीजिए अब पैसा भी जमा होगा घर का सुंदरता भी बढ़ेगा। आप जितना पेट निकला हुआ है उस सब में भर के पैसा जमा नक्काशी किया हुआ है इसमें कितना बढ़िया है।
कितना सुंदर
आ, इसमें भी जो है सो रुपया गिरता है। पीछे में एक होल किया हुआ है सिक्का गिराने वाला बताइए। ऐसा से है कि इसमें से आप क्लिप उलिप डाल के निकालियो नहीं सकते हैं बीच में। ये जो चुक्का देख रहे हैं ना इसमें दो गो रुपया गिराया हुआ है।
मन करेगा तो।
वैसे आवाज़ से तो लग रहा है अठन्नी है लेकिन अठन्नी अब चलना बंद हो गया। इसमें भी श्री लिखा हुआ है ओम बना इसमें होल किया हुआ है यहाँ पे पानी भरिए ऐसे ऐसे धीरे धीरे गिरता रहता है।
और इस हुआ है सब
बहुत बढ़िया चीज़ बना हुआ है। अच्छा भी लग रहा है ये चीज़। बहुत अच्छा लोग रेट समझ लीजिएगा ये गाँव से है इधरे से बन के जाता है बाज़ार में।
मार्केट में आप लग रहा है।
ठकरे उग नहीं ले आप लोग को थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें हमको लगता है कि 10 से 20 लीटर पानी हट जाएगा।
हँ बीस रुपैआ तीस रुपैआ दाम एकर छै।
हाँ? बीस रुपया में बीस लीटरा है। और यही बीस लीटरा प्लास्टिक वाला खरीदते हैं तो कितना रुपया लगता है? डेढ़ सौ रुपया। और प्लास्टिक वाला केमिकल गया पानी में सो अलग। इसमें पानी रखिएगा ना तो आपको फ्रिज की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ऑटोमेटिक ठंडा रहेगा ये।
चलाते थे परेशानी था।
हम्म
अब मोटर से चल रहा है तो सुविधा है।
हम्म
उम्र भी देख ही रहे हैं कैसे चलाते उसको।
हम्म।
अब इस पर है तो चला रहे हैं।
सही बात। हाँ, हाँ, हाँ। आप बहुत बढ़िया कलाकार है। ये सम ये नहीं समझिएगा कि आज ही बना रहे हैं बचपने से ही सब चीज़ बनाते हैं। हम लोग छोटे छोटे थे तब भी बनाते थे। इस पर कौन कौन सा आइटम आप बना लेते हैं?
इस पर हम घड़ा बनाते हैं
हम्म।
करोना बनाते हैं दही जमाने वास्ते और ढक्कन बनाते हैं दीप बनाते हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ।
मिट्टी का सामान जो है चक्की पर बनने लायक वो बनाते हैं सुराही बनाते हैं।
हाँ। हाथी भी देखे थे। सरकार को चाहिए था कि ऐसे ऐसे कलाकार जो बनाते हैं इनको बाजार उपलब्ध करवाना।
हाथी घोड़ा सब बनाते हैं।
शहरी क्षेत्र में बहुत सारे लोग इसका उपयोग करना चाहते हैं, लेकिन इनका सामान शहर में पहुंचेगा कैसे, इसकी कोई व्यवस्था ही नहीं है। एगो दुकान गांव में खोले हुए हैं, कितना बिकेगा उससे, अगल बगल के लोग ले जाएंगे। अगर सरकार इस ओर ध्यान दे और इनके सामान को निकलवा कर शहर में व्यवस्था करवाए स्टॉल का, तो इनके जैसे जैसे बहुत सारे कुम्हार जाति के लोग हैं जो जो इस पेशा को छोड़ दिए हैं, सब इस पेशा में आएंगे, नया जनरेशन भी आएगा और ये लोग फलेंगे फूलेंगे और इनकी तरक्की होगी तो जाहिर सी बात है गांव की तरक्की होगी, गांव की तरक्की होगी तो बिहार की तरक्की होगी। लेकिन सरकार तो ये सब करेगी नहीं, क्योंकि सरकार तो चाहती है कि बिहार की तरक्की नहीं हो, लोग बुर्बक बने रहे। और वोट देते
नमस्ते, मेरा नाम राजा है और आप देख रहे हैं रोसड़ा जंक्शन।
अभी हम जहांगीरपुर गांव में मौजूद हैं और हमारे पीछे तीन माता जी हैं जो मिट्टी का बर्तन हाथ में रखी हुए हैं। कहाँ खरीद लिए हैं?
यहाँ पे खरीदे हैं पंडित जी को जगाहीपुर में।
अच्छा अच्छा
हाँ। इसको है ना पूजा होता है भगवान का चौठी चंद्रमा का पूजा कर, किया जाता है दही पौड़ेंगे।
अच्छा
और दीपली में है ना दीपक जलाएँगे और उनको पूजा करेंगे।
अच्छा। ये दो तरह का आइटम रखी हुई है। बोल रही हैं कि इसमें दही पौरेंगे, ये छोटा साहब, इसमें कितना दही, इसे ये, ये कितना दही अटते, तनिया अटते, आधा किलो दही आएगा तो पूजा के लिए काफी है।
आधा किलो आएगा।
हाँ?
हाँ पूजा के लिए काफ़ी है।
हाँ, एगो ये दीपली रखी हुई मिट्टी का बना हुआ है, इसमें चार तरफ से दीप जल सकता है।
हाँ चौ चौमुख है चारों तरफ़ से तीन गो बत्ती डाल के और फिर बनाया जाता है।
हाँ हाँ हाँ,
और फिर हम उसको पूजा करते हैं उनको।
पूजा करते तो मतलब ये पबनी के लिए ले जा रहे हैं।
हाँ पबनी ये चौठी चौठी चंद्रमा का होता है।
कौन पबनी? चौड़चन पबनी।
हाँ चौड़चन पबनी चार दिन है ना पिछला पक्ष में चौड़चन पबनी।
हाँ
देहाती भाषा में ऐसे चौठी चंद्रमा हिंदी में बोला जाता है।
अच्छा अच्छा।
हाँ।
और वैसे सब लोग चौड़चन, चौड़चांद बोलते हैं।
हाँ चौड़चन बोलते हैं चौड़ चाँद भी बोलते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
हाँ।
तो ये माता जी लोग बर, मिट्टी का बर्तन खरीदी हैं। अभी पर्व आ रहा है, शायद दस तारीख को है, चौड़चन पबनी है, उसी के लिए ये लोग मटकुरी खरीदी हुई है। इनके हाथ में थोड़ा सा बड़ा है और इनके मटकुरी में एक चीज़ देख रहे हैं कि झपना भी लगा हुआ है। झपना झपने न हुआ,
हाँ हाँ झापा हुआ है।
अहों दही पौरे लेलियै।
हाँ दहिए पौरै लए लेलियै हन।
अच्छा अच्छा।
दहिए पौरबै पबनी चौड़चन पाबनि।
तऽ अहाँके मटकुरी तनी नमहर छै, हिनकासँ बेसी दही पौरै।
एक सेर दूध पौरेतै।
तो लगता है इनका परिवार भी बड़ा होगा, घर में लोग ज्यादा छथिन।
हाँ हाँ बहुत।
ओना ए हिनकरो परिवार ज्यादा छै, लेकिन सब इधर उधर अब बाहर चलि गेल।
हाँ सब बाहर छथिन खाली एने हमर दूगो पुतोहु छै हम छियै आओर।
हाँ, दूगो पुतोह और ई है तो आधा किलो दही काफी छै। हाँ, अहाँ छोटका छोटका बहुते लेने छियै, घरमे बहुत परिवार छै, अलग अलग लागै छै, तऽ सब बच्चाके अलग अलग मटकुरीमे देबै।
नहि अलग अलग नहि छै एकेठुन अलग अलग मटकुरी छै।
अलग
एगो में झगड़ा भए जेतै कम बेसी।
कम बेसीमे हम झगड़ा नहीं होता है एगो।
हाँ तो देखिए ये पारिवारिक दृश्य भी मटकुरिये में दिख गया। इनके यहाँ दूगो पुतोह है अपने हैं तो एगो ली है आ, आधा किलो वाला। ये बड़ा सा ली है एक सेर वाला क्योंकि इनके परिवार में बहुत सारे लोग हैं। ये छोटा छोटा ही चार गो पाँच गो ली है।
चारि गो है तो एगो मझली पुतहु अलग है एगो मझली पुतहु अलग है आ तीन गो जर दू गो जर है।
हाँ हाँ क्या है? अच्छा। हाँ।
ओहि बड़की बड़की
तो ये हाँ ये अभिभावक हैं घर के ये सबके लिए जो है सो ले लिए हैं पूरे सब पुतोह के लिए ताकि किसी में कोई अनबन नहीं हो कि हमको नहीं मिला उसको मिला।
नहीं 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 सबको मिले।
हाँ हाँ। ये तो हो गए कस्टमर। अब मेन चीज़ जो हम अभी दिखाएँगे आपको यहाँ पे एक दुकान खुला हुआ है इसी मिट्टी के बर्तन का। आ ये लोग बहुत बढ़िया कलाकार है इन लोगों के पास हुनर है पुश्तैनी काम ये लोग कर रहे हैं। आज से नहीं कर रहे हैं तीन चार पीढ़ी से। हम लोग बचपन से ही देखते आए हैं कि यहाँ पे मिट्टी का बर्तन बनाते थे। पहले ये लोग हाथ से बनाते थे अब मशीन से इन लोगों का बनता है। बहुत सारा आइटम है दुकान पे आते हैं और आपको दिखाते हैं कि इनके दुकान में क्या क्या सामान है। अभी हम दुकान पर हैं एक माता जी इस दुकान को चलाती हैं। इनका पूरा परिवार जो है इसी कारोबार से जुड़ा हुआ है। ये जहांगीरपुर गांव है सिंघिया प्रखंड का और बहुत सारा आइटम ये लोग मिट्टी का बनाती है बहुत सारा आइटम। दुकान में सब आइटम नहीं है इनका एगो कारखाना भी है जहाँ पे मशीन लगा हुआ है और हाथ से भी काम होता है।
हँ।
हाथों से होइ छै काम।
हँ हाथोसँ काम होइ छै आ गढ़बो करै छथिन।
गढ़बो करै छथिन। दिखाने का मकसद ये है कि ये सब कला जो है मिट्टी का बर्तन वाला कुम कुम्हार लोग इसको बनाते हैं। अब ये कहीं ना कहीं विलुप्त हो रहा है। घर में भी इसका उपयोग करना बंद कर दिए हैं मार्केट में भी नहीं के बराबर बिकता है। अब जो है सो सब फैंसी बर्तन आ गया है टोटल चीज़। लोग वहीं से खरीद लेते हैं मॉल से ऑनलाइन खरीद लेते हैं। इस सब का पूछ कम गया है लेकिन इस समय में भी ये लोग लगे हुए हैं। आप इन लोग इनसे बात करेंगे कि इस विपरीत परिस्थिति में जब एक तरफ़ लॉकडाउन का जो है सो मार्केट की खराब स्थिति है इस पेशा से जुड़े हुए कैसे इन लोगों का धंधा चल रहा है और क्या क्या आइटम है और क्या क्या दाम है। पहले इनका आइटम देख लेते हैं फिर तो इनके पास हम सबसे पहले जो सबसे छोटा आइटम यहाँ पे हम देख रहे हैं वो है ये दीपली। ये दीपली का हम लोग दीपावली दीपावली में भी यूज़ करते हैं कोई पूजा उजा होता है घर में यूज़ होता है। ग्रामीण क्षेत्र में जनरली गोसाई घर में ये दीपली रखा रहता है। क्या रुपया दाम छै एकर?
दू रुपैआ।
मात्र दो रुपया का है। बताइए दो रुपया में कुछ मिलता है अब? आ, ये मिल रहा है इसको बनाने में कितना मेहनत ये लोग करती हैं। कितना सस्ता आइटम है। पता है क्या है ये लोग सस्ता में बेचते हैं? इसलिए नहीं कि ये सस्ता है इसीलिए कि अगर थोड़ा अगर जायज़ रेट लेने लगेंगे तो कस्टमर भाग जाएँगे फैंसी वाला खरीदने के लिए। मजबूरी में ये लोग बेचती हैं। नहीं बिकता है तो दाम की हुई है कम किया हुआ है ताकि लोग आके खरीदें।
सबके अथिए दै छियै ओनाहिए मङ्गनिए दए दै छियनि एखन मटकुरीके साथ दै छियनि।
ये आइटम जो है ना, जैसे सब्जी खरीदते हैं तो मिर्चाई फ्री में मिलता है, वैसे ही मटकुरी खरीदते हैं तो ये दीपली फ्री में मिलता है। हाँ, नहीं नहीं दै छियै, एकदम दै छियै। और आइटम है, बहुत सारा आइटम है। आप देखिए ये मटकुरी है, इसमें दही पोरते हैं, उधर खरीदी थी, इसमें भी तीन चार तरह का साइज हम देख रहे हैं। कितने कितने रुपया के छै?
दस रुपैआ पन्द्रह रुपैआ बीस रुपैआ दसे दसे रुपैआमे एखन बेच रहलियै।
हाँ, अभी डिस्काउंट चल रहा है, चूंकि नया दुकान है और पबनी का टाइम है, कस्टमर भी इनको बनाना है, तो इसमें पाँच दस पंद्रह बीस रुपया का है, कितना सस्ता है बताइए। आ इसमें जो दही पौराता है ना, उसका टेस्टे अलग रहता है। मटकुरी का जो दही होता है, आजकल सब ब्रांडेड खाते हैं, लेकिन वो सब केमिकल वाला होता है। मटकुरी में दही पौर के अभी भी गांव में लोग खाते हैं, शहर में बहुत कम लोग इसको खाते होंगे। और भी एक चीज रखा हुआ है, ई की छियै?
ई अथरी छियै।
अथरी एक
हाथ हाथ उठबै लए।
ई जो है ना, हाथ उठवे वाला, मतलब ऐसे हाथ उठाने वाला नहीं, पबनी में लोग हाथ उठाते हैं भगवान चंद्रमा को देख करके, यही ना?
हँ हँ
हाँ, छाछी, हाँ, तो ये हाथ उठाती है पबनी में महिला लोग।
हँ छाँछी।
ये भी आइटम बहुत बढ़िया, हाथ में लिए तो वजन भी इसका अच्छा है। क्या रुपया दाम छे एकर
पन्द्रह रुपैआ।
बताइए? कितना सस्ता है भाई, बहुत सस्ता है। ये जायज रेट नहीं है, ये बहुत कम ले रही हैं। हमको नहीं लगता है कि इसमें इनको कुछ बचता होगा। अब देखिए यहाँ पे दो तीन गो आइटम है, ये थोड़ा सा लोटा जैसा लग रहा है। अब इनसे पूछेंगे ये लोग इनको क्या कह, की कहै छियै अहाँ एकरा?
कलसी।
कलसी है, लोटा नहीं है। इसमें जो है सो नारियल उरियल दे के कलश बनाया जाता है पूजा में।
हँ हँ कलश हँ कलश हँ हँ।
तीज में काम दे, उधर से एगो माता जी तीज में, तीज में ही काम देता है, कलश डाल करके इसमें पूजा पाठ लोग करते हैं ना।
हँ हँ तीजमे।
क्या रुपया दाम छे एकर?
एकरो दस रुपैआ।
अब बताइए कितना बड़ा है और दसे रुपया दाम है। थोड़ा सा आश्चर्य लग रहा है सुन के कि इतना मेहनत करके ये लोग बनाती हैं और दस रुपया मात्र दाम है। इधर बहुत सारा आइटम है। अब एक कलरफुल आइटम भी है, ये भी मटकुरिया है, इसको क्या बोलते हैं? सुराही बोलते हैं,
नहि एकर अथी कटिया।
कटिया नाम है इसका।
चुमबै नहि छै से छियै। गैदुही कटिया।
हाँ, इसमें लड़का लड़की को चुमाया जाता है, परछै ले। हाँ
हँ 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 परछैवला छियै।
हाँ, तो चुमाया जाता है तो वो विध होता है, वो सब नहीं समझ लीजिएगा जो बोल रहा है। इस भी हो गया, वो भी वो भी आइटम है। और इधर एगो रखा हुआ है हाथी, थोड़ा कैमरामैन इधर दिखाइए हाथी को। अब बहुत बड़ा बड़ा कान है, बहुत बड़ा बड़ा टांग है, सूर है। इसको नहीं उठाएंगे क्योंकि कहीं ना कहीं इसको अगर उठाएंगे तो फूट उठ जाएगा, मान लीजिए गरीब आदमी का नुकसान हो जाएगा। देखिए दिखा रही हैं, रख दीजिए। आप आइए थोड़ा सा इसके बारे में बताइए, ये बहुत मेहनत से बनाते होंगे।
हँ मेहनत नहि लागै छै। मेहनतसँ बनबै छथिन हाथसँ आ गढ़ै छथिन तब बनबै छथिन हाथसँ जोड़ै छथिन। तकर बाद जोड़ै छथिन हँ। मेहनत नहि।
हँ।
क्या रुपया दाम छै एकर?
एकर दाम तऽ कपड़े आर दै छै कि आ पाँच सएके रुपैआ दै छै तऽ सब चीज दै छै तऽ पाँच सए रुपा दै छै।
हाँ, बताइए कितना नक्काशी किया हुआ चीज है, मिट्टी से ही बना हुआ है। आ दाम जो शादी विवाह में ज़्यादा उपयोग होता है, मरबा पे आप लोग देखते होंगे हाथी पे कलसा उलसा रखल रहता है, कलसा रखने वाला स्टैंडो बना हुआ है। हाँ, अब देखिए ये रख के दिखाएंगे आप लोगों को कलसा, थोड़ा रख के दिखाइए कलसा। आ देखिए कितना सुंदर लगेगा, शादी विवाह में मरबा पे ही रखा हुआ रहता है। दूगो है, लोग अपने हिसाब से ज़्यादा भी रखते हैं।
हँ हँ नहि एते लागबे करै छै।
हाँ? इतना ही मिनिमम हुआ, मैक्सिमम अपने हिसाब से आप लोग बढ़ा घटा सकते हैं। आ इन लोगों का शादी विवाह में गांव घर में जाते हैं लोग कपड़ा उपड़ा भी दे देते हैं, नहीं तो पाँच सौ रुपया में पूरा सेटअप मिलता है। बहुत सस्ता आइटम है, शादी में लाखों करोड़ों लोग खर्चा कर देते हैं। ये लोग फैंसी आइटम है, जो मेहनत करके आते हैं उसको पाँच सौ रुपया मिलता है। अब बगल में देख रहे हैं एगो मिट्टी के बने हुए पेटूमल जी हैं। अब इनको ये लोग क्या बोलते हैं, की कहे छियै?
मूर्ति मूर्ति पैसा रखैवला छियै।
हाँ, पैसा रखने वाला है, इसको गुल्लक कहिए, चाहे हम लोग अपने गांव में कहते हैं चुक्का। और चुक्का का भी बहुत सारा शेप होता है, गोलका भी होता है, जिसमें एक टकिया दो टकिया गिराते थे ऐसे ऐसे करके। तो ये जो है सो घर में सजाने के लिए देखिए कितना आइटम है। इसको टेबल पे, टीवी के बगल में, आ, फ्रिज पे, कहीं भी इसको रख दीजिए, अब पैसा भी जमा होगा, घर का सुंदरता भी बढ़ेगा। आप जितना पेट निकला हुआ है उस सब में भर के पैसा जमा होगा। इसी में एक और आइटम है, थोड़ा लाइएगा उधर से, मोर बना हुआ। अब मोर का आइटम है, मोर नहीं है, हमको लगता है तोता है। आप देखिए इसको, इधर आइए आप, कितना सुंदर नक्काशी किया हुआ है इसमें। हाँ, वो भी दिखाते हैं कितना सुंदर नक्काशी किया हुआ है इसमें, कितना बढ़िया है। आ, इसमें भी जो है सो रुपया गिरता है। पीछे में एक होल किया हुआ है सिक्का गिराने वाला, बताइए। आ, ऐसा से है कि इसमें से आप क्लिप उलिप डाल के निकालियो नहीं सकते हैं, बीच में मन करेगा तो। आ गोलका वाला में हम लोग निकाल लेते थे कागज वाला। हाँ, क्या रुपया दाम छै एकर?
एकर एकर <clears throat> पचास रुपैआ।
हाँ? मात्र पचास रुपया। कभी सोचे हैं कि सब मॉल उल में पचास रुपया में खरीद लीजिएगा ये सब चीज़? ये सब गाँव में मिलेगा। गांव की खूबसूरती या सुंदरता है कि अभी भी इस पेशा से जुड़े हुए लोग हैं। आ ये जो चुक्का देख रहे हैं ना, इसमें दो गो रुपया गिराया हुआ है। वैसे आवाज़ से तो लग रहा है अठन्नी है, लेकिन अठन्नी अब चलना बंद हो गया। इसमें भी श्री लिखा हुआ है, ओम बना हुआ है, सब कुछ बना हुआ है। ये वाला चुक्का आप लोग दुकान में या कहीं पे यूज जरूर किए हुए होंगे। कलर किया हुआ है, बिना कलर वाला रहता है, मिट्टी वाला। क्या रुपया दाम से?
दस रुपैआ।
बताइए, दस रुपया दाम है। दस रुपया में इसमें आप कम से कम चाहिएगा तो पाँच हज़ार रुपया जमा कर सकते हैं, अगर पसैया घुसाइएगा तो। अब बहुत बढ़िया आइटम है। एगो आइटम ये है, ये लोग देखते होंगे आप लोग केतली टाइप का लग रहा है। लग माबू तनी।
अथी करै छै
हाँ की बोलियो।
पबनी होइ छै चौठमे हाथ उठबैवला छियै।
इहो हाथे उठाने वाला। एहिमे से पानी गिरे छै ना क्या? करवा चौथ में पानी गिरा के पूजा होता है और इसमें होल किया हुआ है, यहाँ पे पानी भरिए, ऐसे ऐसे धीरे धीरे गिरता रहता है। बहुत बढ़िया चीज़ बना हुआ है, अच्छा भी लग रहा है ये चीज़, बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम धीरे धीरे इसमें से गिरता रहेगा पानी। और भी बड़ा सा मटकुरी है, थोड़ा सा बढ़ाइएगा, ये वाला सुराही को बढ़ाइए, ये भी दिखाते हैं। अब मार्केट, हाँ मार्केट में, अब मार्केट में आप लोग रेट समझ लीजिएगा, ये गांव से है, इधरे से बन के जाता है बाजार में, ठग उग नहीं ले आप लोग को, थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें हमको लगता है कि 10 से 20 लीटर पानी हट जाएगा।
हँ, बीस रुपैआ तीस रुपैआ दाम एकर छै।
हाँ? बीस रुपया में बीस लीटरा है, और यही बीस लीटरा प्लास्टिक वाला खरीदते हैं तो कितना रुपया लगता है? डेढ़ सौ रुपया। और प्लास्टिक वाला केमिकल गया पानी में सो अलग। इसमें पानी रखिएगा ना तो आपको फ्रिज की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक ठंडा रहेगा ये। और इसमें आप आजकल देखे हैं कि नल भी लगा रहता है, तो इसमें नलो ही लगा सकते हैं। कितना बढ़िया चीज़ है। शहर में तो ये सब विलुप्त हो गया, गांव में अभी भी इस चीज़ को लोग यूज करते हैं। एकदम पानी शीतल ठंडा रहता है, एक बार डाल दीजिए, दो दिन तीन तीन दिन तक गर्मी में ठंडा रहता है, पानी पवित्र रहता है, मिट्टी का चीज़ है, और मिट्टी से तो हम लोग बने हुए हैं। और भी इनके दुकान में बहुत सारा चीज़ है उधर रखा हुआ। अब इतना लंबा वीडियो को नहीं ले जाना है, कुल मिला के ये कहना है कि मिट्टी से भी बहुत सारे आइटम आज भी गांव में बन रहे हैं, जो कहीं ना कहीं लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है। या तो लोगों का इंटरेस्ट इसमें कम हो गया, या फिर बाजार में इसकी उपलब्धता कम हो गई, क्योंकि फैंसी चीज़ मार्केट में ज़्यादा आ गया, प्लास्टिक फाइबर से बना हुआ, जो टिकाऊ होता है, लंबा चलता है और देखने में थोड़ा सा कलरफुल चमक दमक लगता है, तो कहीं ना कहीं वो सब दूसरे स्टेट से बन के आता है और मशीन से बनता है। और उससे हुआ ये कि जो हाथ से ये लोग जो हुनर तैयार करते हैं, सामान बनाते हैं, इन लोगों का बाज़ार ख़त्म हो गया। इतना मेहनत करके ये लोग इतना प्रोडक्ट बनाते हैं और दाम रहता है कुछ नहीं, दस रुपया पंद्रह रुपया का कोई वैल्यू है बताइए? दस रुपया में कुछ मिलता है? भुजा वाला के यहाँ भी पंद्रह रुपया में सौ ग्राम भुजा देता, जो कि सब खरीद के वो लोग बनाते हैं, जो हाथ से मेहनत करते हैं इसका पाँच दस रुपया दाम। तो दिखाने का पर्पस यही है कि कहीं भी इस तरह से बेचते हुए लोग दिखे आपको तो उनको सपोर्ट कीजिए, अपने तरफ से दस रुपया ज़्यादा दीजिए। गांव में लोग सपोर्ट करते हैं इसलिए चल रहा है। और ये ईंट का दुकान भी बना ली है, बढ़िया है। हम इनको शुभकामना देते हैं कि अच्छे से आपका दुकान चले और बढ़िया बढ़िया चीज़ बनाइए। और मार्केट के लोग को भी कहेंगे कि इस सब चीज़ को खरीदिए, सपोर्ट कीजिए। और दाम उम देखिए लिए हैं, और रोसड़ा में कोई ठगने का कोशिश करेगा तो नहीं दीजिएगा, बोलिएगा इतने दाम। कारखाना में मौजूद है और यहाँ पे मिट्टी का बर्तन बनाया जाता है। अब बर्तन ही नहीं, बहुत सारा आइटम मिट्टी का बनाया जाता है। अब थोड़ा सा नीचे कैमरा कीजिएगा, और यहाँ पे एक चाचा जी हैं, ये अभी चक्की पर मिट्टी के दिया बना रहे हैं। और इसी चक्की पर ही बहुत सारा चीज़ बनाते हैं, जो आपको दिखाए वीडियो में दुकान पे यहीं से बन बन के जाता है।
और पहले ये लोग जो है सो हाथ से घुमा घुमा के बनाते थे। क्या?
जी।
हाँ? हाथ से घुमा
हाथ से बनाते थे, अब मोटर पर चक्की चला रहे हैं।
हाँ। देखिए बिजली आने से सिर्फ घर में लाइट उट नहीं जलता है, बहुत सारे चीज़ में सुविधा होता है। पहले लोग आटा पिसवाते थे तो पंपिंग सेट चलता था, मशीन तो आटा पिसाता था, अब मोटर वाला हो गया। वैसे ही इनका चक्की जो है जिस पे मिट्टी का बर्तन बनता है वो टोटल डिजिटल हो गया है, मोटर पे बनता है और आसानी हुआ है इससे आपको।
हाँ, आसानी हुआ है।
हम्म
पहले हाथ से चलाते थे, परेशानी था।
हम्म
अब मोटर से चल रहा है तो सुविधा है।
हम्म
उम्र भी देख ही रहे हैं, कैसे चलाते उसको।
हम्म सही बात।
इस पर है तो चला रहे हैं।
हाँ, हाँ, हाँ। आप बहुत बढ़िया कलाकार है। ये सम ये नहीं समझिएगा कि आज ही बना रहे हैं, बचपने से ये सब चीज़ बनाते हैं। हम लोग छोटे छोटे थे तब भी बनाते थे। इस पर कौन कौन सा आइटम आप बना लेते हैं?
इस पर हम घड़ा बनाते हैं,
हम्म
करोना बनाते हैं दही जमाने वास्ते, और ढक्कन बनाते हैं, दीप बनाते हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ।
मिट्टी का सामान जो है चक्की पर बनने लायक वो बनाते हैं, सुराही बनाते हैं,
हाँ। आ, हाथी भी देखे थे।
हाथी घोड़ा सब बनाते हैं।
हाँ। कोनो ऐसा चीज़ नहीं है जो बनने लायक है इस पे इनको नहीं आता है, सब चीज़ बना लेते हैं। अब डिजिटल हो गया है, आ, ये स्पेशल कारखाना ही बनाए हुए हैं, दिन भर ही मेहनत करते हैं। उधर एगो दुकान है, इनसे एक चीज़ और पूछेंगे कि जितना चीज़ ये बनाते हैं ये अपने दुकान पर ही बेचते हैं कि और भी बाहर भी सप्लाई देते हैं?
अभी तो अपने दुकान पर बेच रहे हैं, लेकिन अब सब मौजूद जुगाड़ हुआ है, मूर्ति भी है, तो ये सबको बाहर भी देंगे।
हाँ। हम्म। हाँ, चूँकि मोटर लग जाने से प्रोडक्शन में बढ़ोतरी हुई है, अब अपने दुकान से सब तो ही नहीं बेच पाएंगे, तो बाहर भी इनको भेजना ही पड़ेगा ताकि इनका कारखाना अच्छे से चले। और जितना मेहनत करते हैं इनको पूंजी आए। दूसरा एक चीज़ हम देखें कि जितना जितना हुनर से ये लोग बनाते हैं उस बनिस्बत जो है पैसा कम, रेट बहुत कम है आपके सामान सबका।
जी।
इतना मेहनत करते हैं, ये दस रुपया का चीज़ है, बताइए दस रुपया में कुछ मिलता है?
देहात में है न, इस करके न।
जानते हैं सबसे बड़ी मजबूरी क्या है कि सरकार को व्यवस्था करना चाहिए था कि ऐसे ऐसे जो हुनर हैं इनके लिए बाजार की व्यवस्था करनी चाहिए थी, एक रेट फिक्स करना था ता-, ताकि इस हुनर से, इस कला से जुड़े हुए लोग जो कुम्हार जाति के लोग हैं उनको जो है सो सही आमदनी मिल पाती। लेकिन सरकार जो है, सरकार को कोई तो मतलब नहीं है जनता पब्लिक से। ये लोग मेहनत करते हैं, दाम मिलता है कुछ नहीं, भगवान भरोसे कर रहे हैं, उम्मीद में है, बचपन से बूढ़े हो गए और स्थिति में कोई बदलाव आई नहीं, बना रहे हैं बना रहे हैं, कभी बिक जाएगा, कुछ हो जाएगा, भगवान भरोसे चल रहा है। सरकार को चाहिए था कि ऐसे ऐसे कलाकार जो बनाते हैं इनको बाजार उपलब्ध करवाना। शहरी क्षेत्र में बहुत सारे लोग इसका उपयोग करना चाहते हैं, लेकिन इनका सामान शहर में पहुंचेगा कैसे, इसकी कोई व्यवस्था ही नहीं है। एगो दुकान गांव में खोले हुए हैं, कितना बिकेगा उससे, अगल बगल के लोग ले जाएंगे। अगर सरकार इस ओर ध्यान दे और इनके सामान को निकलवा कर शहर में व्यवस्था करवाए स्टॉल का तो इनके जैसे जैसे बहुत सारे कुम्हार जाति के लोग हैं जो जो इस पेशा को छोड़ दिए हैं, सब इस पेशा में आएंगे, नया जनरेशन भी आएगा और ये लोग फलेंगे फूलेंगे और इनकी तरक्की होगी तो जाहिर सी बात है गांव की तरक्की होगी, गांव की तरक्की होगी तो बिहार की तरक्की होगी। लेकिन सरकार तो ये सब करेगी नहीं, क्योंकि सरकार तो चाहती है कि बिहार की तरक्की नहीं हो, लोग बुर्बक बने रहे और वोट देते रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।